हरे कृष्णा, मैं अतुल्य निमाई दास एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अनलॉक Numerology की तरफ से। आज हम लेकर आए हैं वीडियो bhagyank 8 के ऊपर। आप सभी जानते हैं भाग्यांक की हमारी सीरीज चल रही है और आपने उसे बहुत पसंद किया है, लोग लाइक भी कर रहे हो आप लोग। So I am really very very thankful. और सबसे बड़ा thank आपको इस चीज़ के लिए कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया। आप सभी सब्सक्राइबर्स को दिल से मेरा धन्यवाद। आप सभी की कृपा से, आप सभी के सपोर्ट से आज हमारा ऑलमोस्ट 1 लाख, अ, सब्सक्राइबर्स को टच कर चुका है। अब 200-300 और बचे हैं, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको रियली में ये चैनल अच्छा लगता है, इसके वीडियोस अच्छे लगते हैं, इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, तो आप प्लीज़ इस चैनल को और थोड़ा सा, अ, लोगों तक शेयर कीजिए, अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए। हो सकता है किसी की लाइफ बदल जाए इन वीडियोस को देखकर, जैसे मेरी बदली थी। सो आप सभी का बहुत बहुत, अ, शुक्रगुजार हूँ, थैंकफुल हूँ, ग्रैटिट्यूड शो करना चाहता हूँ। तो ये सीरीज़, अ, बहुत पसंद की जा रही है, बहुत मज़ा आ रहा है लोगों को इसको देखने में। और, अ, 7 तक हम कंप्लीट कर चुके हैं, आज 8 नंबर की बारी है। तो भाग्यांक होता क्या है, Conductor नंबर होता क्या है, जल्दी से आपको बता देता हूं। हर वीडियो में बताता हूं, इस वीडियो में भी जरूर बताऊंगा। एक डीओबी ले लेते हैं जल्दी से, उदाहरण के तौर पर 15 फरवरी 1989, 15 फरवरी 1989, 1521989। अब इन सबको ऐड कर दीजिए, 1 plus 5 6, 6 plus 2 8, 8 plus 1 9, 9 plus 1 9 plus 9 18, 18 plus 8 26, 26 plus 9 gives you 35। 3 और 5 डबल फिगर में नहीं लेते, सिंगल फिगर में जाएंगे तो 3 और 5 8। तो इसको कहते हैं भाग्यांक। जब आप अपनी पूरी डीओबी को टोटल कर लेते हैं और सिंगल डिजिट में ले जाते हैं तो वो आपका भाग्यांक कहलाता है। अब 8 नंबर जो है शनि देव जी का नंबर है, सैटर्न का नंबर है, बहुत ही खतरनाक नंबर है। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये खतरनाक नहीं है। जिन लोगों ने ये फैला रखा है कि 8 नंबर बहुत खतरनाक है, मैं उन सबसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि खतरनाक नहीं है। एक न्यूमरोलॉजिस्ट के लिए कोई भी नंबर अनलकी कभी नहीं होता। मुझे समझ में नहीं आता कि अगर अनलकी है 8 नंबर तो 8 नंबर वाले इतनी ऊंचाइयों तक कैसे पहुंच गए। नरेंद्र मोदी जी 8 नंबर वाले हैं, मूलांक वाले, वो इतनी ऊंचाइयों तक कैसे पहुंच गए। बहुत बड़े-बड़े ऐसे लोग हैं जिनका या तो मू-, mulank 8 है या bhagyank 8 है, वो सफल क्यों हो गए, फिर कैसे सफलता मिल गई उनको? नहीं, अनलकी नहीं है। हाँ, शनिदेव जी क्योंकि स्लो प्लेनेट है, जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि बहुत स्लोली मूव करते हैं। एस्ट्रोलॉजी के अंदर भी कहते हैं कि एक घर में 2.5 साल तक रहते हैं। स्लो है तो क्या हो गया, slow and steady wins the race, ये एक बहुत बड़ी कहावत है। कछुए ने कैसे धीरे धीरे चलकर खरगोश को हरा दिया था, वैसे ही शनिदेव जी भी हैं, जब वो देते हैं तो बिल्कुल पक्का देते हैं। धीरे देंगे पर जब देंगे तो वो स्टेडी रहेगा, आपकी लाइफ में लॉन्ग टाइम तक चलेगा। ऐसा नहीं होगा कि आज आया और 2 महीने बाद खत्म हो गया, नहीं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शनिदेव जी बहुत बढ़िया ग्रह हैं, बहुत ऊंचाइयों तक पहुंचाने वाले ग्रह हैं, हमें फायदा उठाना आना चाहिए। जल्दी से एक टिप दे देता हूं, जिसका भी 8 नंबर मूलांक या भाग्यांक है उन लोगों को फिजिकल एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए, प्लस किसी भी प्रकार के एडिक्शन में नहीं पड़ना चाहिए। ये दो चीजें जो हैं ये शनिदेव जी को बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आप इन दोनों को छोड़े, छोड़ोगे, सात्विक रहोगे, किसी भी तरीके के एडिक्शन में नहीं पड़ोगे, तो मैं गारंटी दे सकता हूं आपको, आपको शनिदेव जी का पूरा आशीर्वाद मिलेगा, पूरा बेनिफिट आप उठा सकते हैं। ठीक है जी, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। बहुत छोटा सा वीडियो है, थोड़ा सा लंबा हो गया वैसे, पर आप लोगों को अच्छा लगेगा, इंफॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर, कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो आठ नंबर, आठ नंबर जो है वो भौतिक संतुष्टि को दर्शाता है। मटेरियलिस्टिक, ऐसा थोड़ा बहुत इन लोगों में मटेरियलिस्टिक वाली फीलिंग होती है, पर ऐसे लोग, अ, स-, अ, जिसे कहते हैं ना कि मेहनती भी बहुत होते हैं। 8 नंबर हमें मेहनती बनाता है, एम्बिशियस बनाता है, आधार शक्ति देता है कि आपका जो अधिकार शक्ति, सॉरी not आधार शक्ति, अधिकार शक्ति की आपका जो अधिकार है आप उसको बहुत स्ट्रांगली मांग लेते हो कि नहीं यार ये तो मेरा अधिकार है, ये तो मुझे मिलना ही चाहिए, राइट। क्योंकि जैसा बहुत से लोग हम देखते हैं अपनी लाइफ के अंदर अपने खुद का अधिकार नहीं मांग पाते, पर 8 नंबर भाग्यांक वालों के साथ ऐसा नहीं होता, वो अपना अधिकार मांग के लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती। ये लोग अपनी सफलता, अपनी जो सक्सेस से जो मिल, फ्रूट मिलता है, फ्रूट इन द सेंस जो रिजल्ट मिलता है, उसको भोगना बहुत पसंद करते हैं। उनको अच्छा लगता है कि हाँ इन्होंने कुछ, इन्होंने कोई कार्य किया और उससे उसको उनको फल मिला, उसको पूरी तरीके से भोगना पसंद करते हैं। साथ ही साथ ऐसे लोग बड़े लोगों से, बड़े कंपनीज से या बड़े जो लोग हैं सोसाइटी के, उनसे संबंध बनाना, उनसे रिलेशनशिप, दोस्ती करना पसंद करते हैं। ये अपने गोल्स को बहुत प्रॉपर तरीके से डिफाइन करते हैं, अपने दिमाग में क्लियर रखते हैं और उसके लिए जी तोड़ मेहनत करते हैं। वो ऐसा नहीं है कि ठीक है गोल तो बना लिया पर उसके लिए कोई मेहनत ही नहीं कर रहे, आगे ही नहीं बढ़ रहे, अपना पाँव, अपना जिसे कहते हैं ना एफर्ट्स ही नहीं डाल रहे। ये 8 नंबर वाले ऐसे नहीं होते, bhagyank 8 वाले ये पूरी मेहनत उसके अंदर डालते हैं। जैसा कि मैंने बताया एम्बिशियस होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, तो ऐसे लोग अपने लक्ष्य को जरूर प्राप्त कर लेते हैं। क्योंकि जब तक आप मेहनत नहीं करोगे, एम्बिशियस नहीं होगे, तब तक आप लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाओगे। एम्बिशियस का मतलब ये नहीं कि मुझे पता नहीं क्या कर जाना है, पर जो गोल आपने बनाया है उसको प्राप्त करने के लिए, उसको अचीव करने के लिए आपको एम्बिशियस तो होना ही पड़ेगा कि नहीं यार मैंने ये गोल बनाया है कि मेरा 70 किलो वजन है, मुझे 65 किलो तक पहुंचना है, ये गोल हो सकता है, तो आप उसके हिसाब से पूरी मेहनत करते हो। ऐसा नहीं बस गोल बना लिया और उसके लिए कोई मेहनत नहीं कर रहे, नहीं, ऐसा नहीं है। ये लोग पूरी पूरी मेहनत करते हैं। 8 नंबर भाग्यांक वाले बहुत प्रैक्टिकल होते हैं, बहुत जबरदस्त प्रैक्टिकल होते हैं। वो इम्प्रैक्टिकल बातों को, जो हवा में बात करने वाले लोग होते हैं, वो बिल्कुल उनको पसंद नहीं करते कि यार इनकी तो बातें ही हवा हवा ही रहती है। मैच्योर बहुत होते हैं, किसी भी चीज़ को बहुत मैच्योरली हैंडल करते हैं, बहुत मैच्योर उनकी थिंकिंग होती है। इसके साथ ही साथ ऐसे लोग, अ, जैसे मान लीजिए उनके कोई close friendship friends friend circle हो गया या उनके कोई सोशल सर्कल में ऐसा इंसान हो गया जो कि प्रैक्टिकल बातें ना कर कर बहुत हवा हवाई में बातें करता है, जो इम्प्रैक्टिकल बातें करता है, वो उन्हें रास्ता भी दिखाना, मतलब पहली चीज़ तो पसंद ही नहीं करते, पर अगर मान लीजिए कोई उनका क्लोज इंसान है तो उसको ज़रूर समझाता भी है कि भाई थोड़ा सा प्रैक्टिकल सोचना ज़रूरी है, आप ऐसे कुछ भी नहीं हाइपोथेटिकल बातें नहीं कर सकते। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इनके लिए। जो भी कार्य पैसे से रिलेटेड होता है, वेल्थ से रिलेटेड होता है, जिन जिसमें इन्हें पता होता है कि हाँ इसमें वेल्थ अचीव हो सकती है, पैसा मिल सकता है, उन कामों के लिए बहुत एंथुजियाज एंथुजियास्टिक रहते हैं, बहुत उत्सुक रहते हैं इन कामों को करने के लिए। देखिए ये बुरा नहीं है, हाँ, क्योंकि मैंने पहले ही बताया था आठ नंबर है तो आठ नंबर शनि का नंबर आपको मटीरियलिस्टिक भी बनाता है, थोड़ा सा पैसे के प्रति आपका लगाव ज्यादा होता है। तो ऐसे काम में जिसमें पैसा नहीं मिल रहा वो इनको ज्यादा एक्साइट नहीं करता, उसको लेकर इनको ज्यादा एंथुजियास्टिक ये फील नहीं करते खुद को। इन लोगों में अच्छे गुण होते हैं और लीडरशिप क्वालिटीज होती है, लोगों को गाइड करना और किसी टीम को लीड करना, किसी पर्टिकुलर चीज़ को कैसे अचीव किया जा सकता है, ये अपनी टीम को लीड करते हैं, बताते हैं, समझाते हैं और उस गोल को अचीव कर लेते हैं। हालांकि उनमें एक लीडरशिप क्वालिटी है, वो कई बार इस चीज़ के इस चीज़ के बारे में जानते भी नहीं है कि मैं क्या लीड कर सकता हूँ। उनको ऐसा लगता है कि मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकता, पर हाँ आप कर सकते हो, अगर आप प्रयास करोगे तो आप बिल्कुल कर सकते हो। क्योंकि आठ नंबर जो है इनको, bhagyank 8 जो है वो इनको जिद्दी भी बनाता है, स्टबन बनाता है, हटी बनाता है कि नहीं मुझे कर, मतलब अगर वो डट गए एक चीज पे तो डट गए। तो एक लीडर में ये क्वालिटी होनी जरूरी है। bhagyank 8 वाले अगर बहुत ज्यादा मनी माइंडेड हो जाते हैं, उनके लिए सजेशन दे रहा हूं, एक नेगेटिव थोड़ा सा है, ध्यान में रखिएगा। अगर आप बहुत ज्यादा मनी माइंडेड बन जाते हो तो आप ध्यान रखिएगा, ये चीज आपको सेल्फिश बना देगा। इनफैक्ट पैसा, पैसे के लिए आप अपने रिश्तेदार, अपने दोस्तों को, अपने परिवारजन तक को धोखा दे सकते हो। ये एक आप में कमी हो सकती है। इसलिए आपको मैं, मेरी सलाह ये रहेगी कि थोड़ा सा बैलेंस बना के रखिएगा अपने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में। बहुत ज़्यादा मनी माइंडेड होने से कुछ नहीं होता, पैसा उतना ही आना है जितना आपके भाग्य में निहित है। ये एक सिंपल लॉजिक है। तो बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना, उसके लिए एफर्ट्स करिए पर बेईमानी मत करिए या सेल्फिश मत बनिए, ठीक है जी। सो बाकी आप में बहुत अच्छी क्वालिटीज हैं, आप लाइफ में बहुत आगे जा सकते हैं, मेहनती हैं आप, आप में बहुत सारी क्वालिटीज हैं, मैं इस वीडियो में बताई है। तो आप पूरी मेहनत करिए, पूरे एफर्ट्स डालिए, बट थोड़ा सा अपने आप को पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस करना सीखिए, वरना प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है जी। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया सब्सक्राइब कर दो, ठीक है जी। Thank you so much, God bless you all, all the best, Hare Krishna.